नमस्का कुरुपा वश में बहुरुपी द्वारा सीका श्वैर अकबर बिलबल की कहानी एक देन डिल्ले के काजी से बिलबल को दरम समधी चचा छीडी जब काजी सब प्रकार से हार गया तो उसके मन में इस बात के लिए लज्जा उत्पन हुई और अपने मन में बिलबल को मार डालने का प्रण के कल लिया ये प्रण कर यात्रा के बाहा ने बादसाच छुट्टी लेका नजर से बाहार किसी दूसरे सहर को चला गया और वहां अपना नाम पता शिपा का बहुरुपे का स्वाक सिखने लगा जब वहां उस पन में होश्या हो गया तो बहुरुपे का रुपदारण का दिल्ली लोटा सहर में कई जग उसने नए नए स्वाक निकाले जिसे लोगों में उसकी कला की उत्तमता की चल्चा फ्याँ गयी धीरे धीरे यहां तक की यहां बाद बाद्सा के कान में जा पड़ी बाद्सा को उसका स्वेक देखने की प्रबल इच्छा होई एक दिन साम को सिपा ही पेचकर उसे बुलाया और जब वहां आया तो उसे नए स्वाक दिखलाने की आगिना दी जब बोला प्रच्विनाब मैं ऐसी ही का स्वेक करना बहुत अच्छी तरह जानता हूँ परन्तु उसमें खुण भी हो जाने की आसन का रहती है यदि आपकी तरब से मुझे एक खुण की माफी दी जाए तो मैं उसके आपके सामने दिखलाने का उपाय करूँ स्वेंक के समय वहाँ पर दीवान का पी रहना अत्यन आवश्यक है बादसा ने उसे एक खुण की माफी दे दी जब बहुरुपय अपने कर गया तो बादसा बोले बिर्बल चाते समय बहुरुपय कहता गया है कि कि बीना बिर्बल के सांग नहीं दिखला जाएगा इसलिए उस समय तुमको भी वहाँ उपरस्थित रहना लाजिम है बिर्बल ने बादसा की आगना को सिकार कर लिया परन्तु उसी वक्त बहुरुपय की बातों का सिलसिला मिलाने से नाथ हो गया कि हो नहां कि कुछ दाल में काला अवश्या है यहां मुझे तो खाते न चाहता है इदर बादसा की आगना का पालन करना पी जरूरी है दूसरे दिन ठीक समय पर बिर्बल दरबार में हाजिर हुआ इदर बहुरुपय भी सिलका स्वेक बना कर उचलने कुदने और तड़पने लगा कला चातूरी को देखकर बादसा मोहित हो गया सबी लोग उनकी प्रसंसा करने लगे इतने में वह बनावटी सी बिर्बल पर चटपटा यहां दूश्य देखते ही लोगों को बिर्बल के मनने की आश्यंका हुई बेहुरुपय ने बिर्बल को मार डालने के विचार से अधिक परिश्रम किया परन्तु मारना तो धूर रहा उसके वंदन से एक खुन भी बाहर नहीं निकला सभी लोग इस दूश्य को देखकर दंग रह गए बिर्बल तो पहले ही से कपट मुद्रा को तोड़ तार गया था इस वास्ते कूर्टे के निचे सुद्र कवच पहन कर आया था जिसे बहर रुपय का कोई अस्त्र उसके सरी को जखम न पहुचा सके बादसा बिर्बल को जीवित देखा अतिप्रसन हुए बाद चीपाने के अभी प्राय से बिर्बल ने उस बहर रुपय की बड़ी प्रसन साकी बादसा ने बिर्बल से पुचा इनको क्या ही नाम देना चाहिए बिर्बल ने कहा इनको एक महने के लिए दीवान पर एक नियुद करना चाहिए बहर रुपय को यहां सुनकर मन में प्रफुलित हो गया बिर्बल ने कहा जो सत्ती का स्वयंग ठीट से करके दिखलाए तो उपर की सर्थ मानी चाहेगी अन्य था नहीं बादसान इस बाद का अपनी जवान से तोहरा का तोहर बहर रुप्य को कहा जो तुकल सत्ती का सही सही स्वयंग को सल्थ पूर्वक दिखलाएगा तो तुझे एक वर्ष का दीवन दिया जाएगा थोर यदि चुक जाओगे तो प्राणडन दिया जाएगा बहर रुप्य ने इस बाद को स्विखा कर लिया दूसरे दिन उसी समय सती श्ट्री का स्वरुप धायां कर दर्बाल में बिर्बल ने भी उनकी दवादारु का इंचम पहले से ही कर रखा था वहां कोईला का एक कुन पहले से ही दहक रहा था कुन को देखता ही बहर रुप्य का वस्टिकाना न रहा उसने समझ लिया कि काल का प्रतिसोत करने के लिए ही बिर्बल ने यहां खुपरा फ़ाद खड़ा किया है अब इससे बजगर बाहर निकलना कठिन है बीना अगने में बैठकर बाहर निकलने यहां स्वांपुन नहीं हो सकता ओइकुंड में गीरा प्राण विसर्जन हुआ उसी समय डावा डोल हो गया उसके मन में आया कि अपना पेठ बादसा को प्रकाट कर दे पारन्तु फिर अने कठिन आया उपस्थित होने की संभाण कर्चु हो गया अन्त में जब सत्य का स्वांग दिख लाते दिख लाते अंगनी के प्रवश का समय आया तो उसमें खुद को प्राण त्याग कर दिया उसकी मोद से जो लोग असली परम नहीं जानते थे बहुत दुखे हुए परंतु बिर्बल को ये येन के प्रकारन उसका भेद मालूम हो गया था इसलिए उन लोगों को समझा दिया इतना ही नहीं बलकि बादसा के सामने कई शाक्षिया दिलवाकर अपने बात प्रमानित करवा दिए बादसा बिर्बल की ये उक्ती से बड़े प्रसन हुए और उसकी निती पूरो छल से सत्रु के मानने की जा उन्हें बड़ी प्रसन आई और पुरी-पुरी प्रसन सा करने लगे वे बुत्ती की सरहाना करने लगे आप से फिर मिलेगे एसे ही एक इंट्रेस्टिंग आर्टीकल के साथ तक तक के लिए आप जहां भी रहे खुश रहे और खुशिया बादते रहे वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजी आपके परिचित लोगों के साथ सेर कीजी हमारी यूट्यूब चेनल सब्सक्राइब कीजे आपका बहु मुले समय हमें देने के लिए दूसरे तन्यवाद आपका दिन शुब रहे वीडियो आपके बहँ आपका ले भी chakra आपके बहुमारी यaly आपके बहुमारी यूगा